Doctor Vinod Pankaj Mishra and you are welcome in my YouTube channel Pankaj Institute of English. So friends, हम I am here with vocabulary for English speaking. These are the daily uses English sentences. These are uh, sentences, common sentences. इसी प्रकार के सेंटेंस हम पर डे अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं। तो इन सेंटेंसेस को कैसे हम इंग्लिश में बोलते हैं और यदि आप ये सब सीखना चाहते हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए तथा ता, ताकि इस प्रकार के वीडियो जब भी अपलोड हो तो उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ इनको वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। शुरू करते हैं आज के वाक्य। आज के वाक्य हैं, ये भगवान की कृपा है। भगवान की कृपा हमेशा मेरे साथ थी। अपराधियों की पहचान कर ली गई है। क्या वे इस तरह पेश आएंगे? मैं ऐसा करने को मजबूर हूँ। मैं अब और चुप नहीं रह सकता हूँ। क्या आपको पार्टी में मज़ा आया? मैंने आपको बेवजह परेशान किया। अगर कुछ नहीं किया गया तो थोड़ी देर बाद आना। मैं अभी थोड़ा सा व्यस्त हूँ। अच्छाई की बुराई पर हमेशा जीत होती है। अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है। किसने कहा कि मैं खुश नहीं हूँ? स्वार्थ का ज़माना है। मैं असमंजस में हूँ। जाना कहाँ है और करना क्या है? तो डियर फ्रेंड, इसी प्रकार के सेंटेंस हम अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं। तो देखते हैं इनको एक एक करके कि किस प्रकार से किस प्रकार से ये जो सेंटेंस है इंग्लिश में यूज किए जाते हैं, इंग्लिश में कैसे बोले जाते हैं। जैसे करना है, ये भगवान की कृपा है, तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे इट्स गॉड ग्रेस। ये भगवान की कृपा है, इसको बोलेंगे it's it's God's God's grace grace it's God grace. ये भगवान की ये भगवान की कृपा है। नेक्स्ट सेंटेंस लिखा है, भगा भगवान की कृपा हमेशा मेरे साथ थी। डियर फ्रेंड्स, बोलते हैं कि आपने जो कुछ भी किया इतने समय तक आप बिल्कुल परेशान नहीं हुए और आपके काम ऐसे हो जाते हैं। तो यदि हम ये कहना चाहते हैं कि भगवान की कृपा हमेशा मेरे साथ थी, तो इसको इसको बोलेंगे God's grace was always always with me. God's grace always with me.
डियर फ्रेंड्स, कई बार बोला जाता है कि कुछ अपराधियों ने अपराध किया और वो भाग गए, तो यदि बाद में कुछ अपराधी यदि पहचान हो जाती है, उनको पहचान लिया जाता है, तो पेपर में ऐसे हेडिंग छपती है कि अपराधियों की पहचान कर ली गई है। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे कल्प्रिट्स। कल्प्रिट्स, कल्प्रिट्स मतलब होता है अपराधी। Culprits have been, have been identified, identified. Culprits have been identified. Next sentence लिखा है, क्या वे इस तरह से पेश आएंगे? कभी-कभी किन्हीं से हम कोई बात करते हैं तो उनके, उनके बात करने का तरीका बहुत ही बेढंगा होता है, तो हम कहना चाहते हैं यदि कि क्या वे इस तरह से पेश आएंगे, तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे will they, will they behave, will they behave like this, will they behave like this. क्या वे इस तरह से पेश आएंगे, क्या वे इस तरह से पेश आएंगे। नेक्स्ट लिखा हुआ है, मैं ऐसा करने को मजबूर हूँ या मुझे इस प्रकार करने के लिए कहा गया है, तो I am compelled, I am compelled to do so, to do so. मैं ऐसा करने के लिए, अ, मजबूर हूँ। I am compelled to do so. कई बार कोई भी व्यक्ति कोई काम करना नहीं चाहता है, लेकिन फिर भी यदि इसको ऐसा करने के लिए मजबूर किया जाता है और वो कहना चाहता है कि मैं ऐसा करने के लिए मजबूर हूँ, तो इसको बोलेंगे I am compelled to do so. Next sentence लिखा हुआ है कि मैं अब और चुप नहीं रह सकता हूँ। I can no no longer remain silent. यदि आप किसी की बात को, जिस बात को आप, अ, सह नहीं सकते हैं, फिर भी सह रहे हैं, बहुत देर से सह रहे हैं, और सहते सहते जब आप, अ, और ज़्यादा सहने की क्षमता नहीं रखते हैं, तो आप बाल-, बोलते हैं कि मैं अब और चुप नहीं रह सकता हूँ। I can no longer remain silent. क्या आपको पार्टी में मज़ा आया? डियर फ्रेंड्स, कोई भी पार्टी ऑर्गेनाइज करते हैं तो जनरली लोग पूछते हैं कि क्या आपको पार्टी में मज़ा आया, या आप किसी मेंबर को पार्टी में लेके गए हैं और आप पूछना चाहते हैं कि क्या आपको पार्टी में मज़ा आया, तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे did you have fun in party, did you have fun in party. इस प्रकार से मैंने आपको बेवजह परेशान किया। कई बार हम इस प्रकार से बोलते हैं कि, अ, आप आराम कर रहे थे, मैंने आपको बिना मतलब में परेशान कर दिया, अपने ये बताने के लिए, तो इसको बोलते हैं I troubled you without, I troubled you for nothing, I troubled you for nothing, I troubled you for nothing. मैंने आपको बिना मतलब में परेशान किया या बिना बेवजह परेशान किया, तो I troubled you, I troubled you for nothing. Next sentence है, अगर कुछ नहीं किया गया, if nothing, nothing, if nothing has done. कई बार इस प्रकार से बोलते हैं कि यदि अभी हालात ज़्यादा ख़राब नहीं हैं, लेकिन यदि कुछ नहीं किया गया, इफ़ नथिंग इज़ डन, तो जो हालात हैं, वो कंडीशन है और भी ख़राब हो जाएगी। अगर कुछ नहीं किया गया, इफ़ नथिंग हैज़ डन। थोड़ी देर बाद आना। कभी-कभी बोलो, अ, कोई व्यक्ति बिजी रहता है और कोई मिलने वा-, वाला आता है तो हम कहते हैं कि थोड़ी देर बाद आना, तो इसको बोलते हैं come back a little later, come back a little later, later मतलब बाद में, come back a little later. और यदि आप किसी को कहना चाहते हैं कि मैं अभी थोड़ा सा व्यस्त हूँ, तो इसको बोलेंगे, अ, जैसे कहना चाहते हैं कि ये, क्या मैं आपसे मिल सकता हूँ, क्या आप मैं आपका पाँच मिनट टाइम ले सकता हूँ, और आपके पास समय नहीं है और आप कहना चाहते हैं कि मैं अभी थोड़ा सा व्यस्त हूँ, I am, I am just little, I am just little busy right now, right now. अभी मैं थो-, थोड़ा सा व्यस्त हूँ, I am just little busy right now. अच्छाई की बुराई पर हमेशा जीत होती है। डियर फ्रेंड्स, बिल्कुल सही बात है कि जो अच्छाई होती है उसकी बुराई पर जीत होती है, और अच्छा, अच्छाई जो है कुछ समय के लिए परेशान हो सकती है, लेकिन जीत जो होती है वो अच्छाई की भी होती है। तो यदि हम ये कहना चाहते हैं कि अच्छाई की, तो इसको बोलते हैं good always wins over evil, good always wins over evil. Evil मतलब होता है बुराई, तो good always wins over evil. अभी तो बहुत कुछ कर, बहुत कुछ करना बाकी है। कई बार अभी बोलते हैं कि अभी मैंने किया ही क्या है, अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है, तो इसको बोलते हैं a lot of to be to remain, lot of remain, to do, a lot of remains to do, यानी कि बहुत कुछ करना बाकी है, तो इसको बोलते हैं lot of still remain to be, a lot of, uh, still, a lot of still remain to do. अभी तो बहुत कुछ करना बाकी हो, a lot of still remains to, to do. किसने कहा कि मैं खुश नहीं हूँ? कई बार ऐसा बोलते हैं कि लगता है कि आप इस फैसले से खुश नहीं हैं। कई ऐसे बोलते हैं लगता है मेरे आने से आप खुश नहीं हैं, लगता है वहाँ नहीं गए इसलिए आप खुश नहीं हैं। तो यदि आप ये कहना चाहते हैं कि किसने कहा कि मैं खुश नहीं हूँ, who said, who said, इसको बोलेंगे who said I am not happy, I am not happy, who said I am not happy. स्वार्थ का जमाना है। डियर फ्रेंड्स, आजकल हर व्यक्ति जो है वो स्वार्थ है, स्वार्थी है, और जहाँ पे स्वार्थ होता है वही उसका करता है। तो यदि मान लीजिए हमको कहना है कि स्वार्थ का जमाना है तो इसको बोलेंगे selfishness, selfishness is the order of day, is the order of day, selfishness is the order of day. Next लिखा हुआ है मैं असमंजस में हूँ। और मैं असमंजस में हूँ तो बोलते हैं I am fix. जब कोई व्यक्ति ये सोचता है कि ये करूँ कि ना करूँ, ये करूँ कि वो करूँ, तो बोलता है कि मैं असमंजस में हूँ, इसको बोलते हैं I am in fix, I am in fix. Next sentence लिखा है जाना कहाँ है और करना क्या है। इस प्रकार से कई बार हम बोलते हैं तो जाना कहाँ है, इसको बोलेंगे where to go, where to go and what to do, what to do. तो डियर फ्रेंड, इसी प्रकार के सेंटेंस हम मॉर्निंग टू इवनिंग यूज करते हैं। इन सेंटेंसेस को यदि आप अपने कन्वर्सेशन में और या अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं तो आप इनके हैबिचुअल हो जाएंगे। और इनकी प्रैक्टिस के लिए इस प्रकार के सेंटेंस आप बार-बार पढ़िए, बार-बार लिखिए या बार-बार सुनिए, तो आपके मन में इस प्रकार के सेंटेंस जो हैं वो आपके दिमाग में आ जाएंगे और आप हिंदी के स्थान पे भी इंग्लिश का ही प्रयोग करेंगे। देखते हैं एक बार शुरू से लेके लास्ट तक ये सेंटेंस। फर्स्ट लिखा है ये भगवान की कृपा है, it's God's grace, it's God's grace. भगवान की कृपा हमेशा मेरे साथ थी, God's grace was always with me, God's grace was always with me.
अपराधियों की पहचान कर ली गई है। Culprits have been identified, culprits have been identified. क्या वे इस तरह पेश आएंगे? Will they behave like this, will they behave like this. मैं ऐसा करने को मजबूर हूँ। I am compelled to do so, I am compelled to do so. मैं अब और चुप नहीं रह सकता। I can no longer remain silent, I can no longer remain silent. क्या आपको पार्टी में मज़ा आया? Did you have fun in party, did you have fun in party. मैंने आपको बेवजह परेशान किया। I troubled you for nothing, I troubled you for nothing. अगर कुछ नहीं किया गया तो if nothing has done, if nothing has done. थोड़ी देर बाद आना। Come back a little later, come back a little later. मैं अभी थोड़ा सा व्यस्त हूँ। I am just little busy right now, I am just little busy right now. अच्छाई की बुराई पर हमेशा जीत होती है। Good always wins over evil, good always wins over evil. अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है। A lot of still remain to do, a lot of still remain to do. किसने कहा कि मैं खुश नहीं हूँ? Who said I am not happy, who said I am not happy. स्वार्थ का ज़माना है। Selfishness is the order of day, selfishness is the order of day. और मैं असमंजस में हूँ। I am in fix, I am in fix. जाना कहाँ है? Where to go, where to go. और करना क्या है? What to do, what to do. तो इस प्रकार के सेंटेंस को आप पढ़िए और अपने कन्वर्सेशन में प्रयोग करिए। तो डियर फ्रेंड्स, I hope कि आपको एक सेंटेंस अच्छे लगे होंगे। अच्छे लगे हों तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और यदि आप चैनल के लिए नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो आप तक पहुंच सकें। Thank you for watching.